हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल EXAM.91 पे। तो दोस्तों देखो, <clears throat> हम लोगों ने जो संधियों का एक वीडियो आप लोगों को आज प्रोवाइड किया, खैर वो अलग की बात है कि आप लोगों ने उसको अभी देखा नहीं है, लेकिन देखना चाहिए था। मेरा मानना ये है कि इसलिए देखना चाहिए था क्योंकि जो हमारे पेपर होने वाले हैं और उस पेपर में आपको कुछ इस तरीके के एग्जाम्स, मतलब इस तरीके के क्वेश्चंस आएंगे, कुछ इस तरीके के जो लोकल लैंग्वेज में आपको देखने को मिलेंगे। और मैंने आपको कहा भी था कि जो लोकल लैंग्वेज का पोर्शन है वो इतना सरल नहीं आएगा कि आप लोग सोचें कि हवा में जैसा कर लें आप 10 में 10 सही कर दें, नहीं हो पाएंगे। तो उसी की चीज़ को लेके हम लोगों ने सोचा था कि आपको संधियाँ हो गई, समास हो गए, अलंकार हो गए, चौपाई, छंद, ये इनके कुछ क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, जिससे अगर इनसे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आपको बने तो आप उसको आसानी से कर पाएँ, ठीक है। और साहि-, कुछ हिंदी साहित्य के भी क्वेश्चन देने का बात की, वादा किया था, लेकिन अब मुझे ऐसा लग रहा है कि जो आप लोगों ने जो वादा मुझसे लिया था, लेकिन आप लोगों के वीडियोस ना देखने की वजह से मुझे ऐसा लग रहा है कि वो हो नहीं पाएगा। चलो खैर कोई दिक्कत नहीं है। आज तो हम लोग जो भी छप्पन, कल पचपन तक कर चुके थे, आज छप्पन नंबर के आगे करेंगे। क्या लिखा हुआ है? मतैक्य, मतैक्य, इसका सही संधि जो है किस संधि का ये उदाहरण हो जाएगा। देखो यहाँ पे सीधे सिंपल सी बात है कि यहाँ पे क्या लगा है, देखो यहाँ पे इसमें ता में दो मात्राएं लगी हैं, ता में दो मात्राएं लगी हैं, और दो मात्राएं किसमें होती हैं? वृद्धि में। मैंने बताया था कि जब भी कभी गुड़ में मक्खी लगेंगी तो वृद्धि जैसा महसूस होता है, बड़ा महसूस होता है। तो बस सेम वही चीज़ है कि जब गुड़, गुड़ में एक मात्रा होती है और वृद्धि होने पे तुरंत दो मात्राएं हो जाती हैं, ठीक। सदैव, सदैव में देखो फिर वही चीज़ है, सदैव शब्द में कौन सा संधि विच्छेद हो जाएगा? तो सदैव में भी दो मात्राएं हैं, बिल्कुल भैया दो मात्राएं हैं, तो यहाँ पे वृद्धि संधि हो जाएगी। जैसा कि मैंने बताया था आपको, नियम भी मैं पहले भी बता चुका हूँ और उसी आधार पे आपको ये देखना पड़ेगा। चलो अट्ठावन नंबर, क्योंकि मैंने पहले भी बताया था कि आप लोगों को अगर पढ़ना है तो उसके लिए कुछ शॉर्ट ट्रिक्स होती हैं, हर चीज़ में नहीं, लेकिन हाँ कहीं कहीं पे कुछ शॉर्ट ट्रिक्स होती हैं और कुछ अपने आप से बनानी पड़ती हैं। आप अगर अपने आप से बना लेंगे तो वो हमेशा कारगर रहेंगे। चलो यहाँ पे महेश्वर लिखा हुआ है तो महा प्लस ऐश्वर्य होता है, तो यहाँ पे देखो क्या हो जाएगा कि एक तो यहाँ पे ड-, ब-, आ में, हा में डंडा लगा हुआ है कि इसका बड़ा आ का, तो बड़ा आ प्लस ए हो जाएगा, यानी कि बड़ा आ प्लस ए हो जाएगा, इक्वल टू क्या बन जाएगा, ये ए बन जाता है। क्या बन जाता है? ए। तो बस आपको यही बताना था, ठीक। चौथा ऑप्शन, चौथे ऑप्शन में यहाँ पे मात्रा नहीं लगी है, ये मिसप्रिंट है, आपको यहाँ पे मात्रा लगानी पड़ेगी इस तरीके से। चलो उनसठ नंबर देखो क्या हो जाएगा, नैतत लिखा हुआ है, नैतत में सही संधि विच्छेद बताना होगा। तो जो नैतत होगा इसमें सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा, ना प्लस ऐतत, क्या हो जाएगा, ना प्लस ऐतत, ठीक है। और ये आपको पहले नंबर पे दिख रहा है, बिल्कुल सही हो जाएगा। चलो साठ नंबर देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, हितैषी लिखा हुआ है, हितैषी का सही संधि विच्छेद क्या होता है। चलो ये आप लोग मुझे कमेंट में बताइएगा इसका सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा।
ठीक है, कमेंट में आप लोग इसका मुझे आंसर बताएंगे। ठीक, सरल क्वेश्चन है, ऐसा कोई कठिन नहीं है, बस मैंने इसलिए आपके लिए छोड़ दिया क्योंकि अगर आप लोग सीख रहे हैं तो मेरी जिम्मेदारी ये बनती है कि आपसे कुछ क्वेश्चंस मैं जरूर पूछूं, कुछ क्वेश्चंस पुट करूं। चलो यहाँ पे सदैव, तो सदैव या एक काम करता हूँ, चलो पीछे वाला मैं बता देता हूँ, ये वाला आप लोग मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। ठीक है, पीछे वाला ये वाला जो क्वेश्चन का आंसर है ये वाला तो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, लेकिन सदैव वाला आप लोग मुझे बताएंगे। ठीक है, चलो तो यहाँ पे हितैषी लिखा हुआ था, इसका सही संधि विच्छेद करना है। तो देखो हित अलग हो जाएगा और प्लस ऐसी अलग हो जाएगा। ठीक है, हित एसी तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे छोटा आ और ए मिलके दोनों तरफ क्या बना देंगे, ये ए बना देंगे। ये याद रखना, ये छोटा आ प्लस ए मिलके क्या बना देंगे, ये दोनों मिलके ए बना देंगे। बस इतना करना था। खैर कोई नहीं, सरल था। आप फिर भी अगर मैंने सोचा हो सकता है आपको ना कर पाए कुछ बच्चे, इसलिए मैंने बता दिया। तो उसी चीज़ को छोड़ते हुए यहाँ पे सदैव का संधि विच्छेद जो है वो आप लोग कमेंट में बताएंगे। ठीक, चलो आगे बढ़ेंगे। फिर फिर देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, पहला ही क्वेश्चन यही था ना, पहला ही क्वेश्चन हमारा यही क्वेश्चन तो था, मत मतैक। इसमें कौन सी संधि थी, तो दीर्घ। क्यों, तो सॉरी दीर्घ लगा दिया। देखो क्या संधि थी, वृद्धि थी। क्यों थी वृद्धि, क्योंकि दो मात्राएं आई थी, गुण में एक मात्रा आती है और उसके तुरंत बाद वृद्धि आ जाता है, और वृद्धि में दो मात्राएं हो जाती हैं। चलो महाशौध, महाशौध में कौन सा शब्द का संधि विच्छेद हो जाएगा, तो यहाँ पे सेम वही चीज होगी, बस पैटर्न बदल जाएगा। अभी तक हम लोग ए पे चल रहे थे, अब हम लोग औ को देखेंगे क्या हो जाएगा। तो इसकी संधि विच्छेद हो जाएगा महा प्लस औषध। ठीक है, क्या हो जाएगा, महा प्लस औषध, और ये आपको महा औषध बना देगा। चलो सदैव में संधि विच्छेद है, कैसा संधि विच्छेद है, दो मात्राएं मतलब वृद्धि संधि। कहाँ है, तीसरे नंबर पे। चलो भाई वृद्धि संधि हो गई। चलो पैंसठ नंबर देखो क्या हो जाएगा। फिर सदैव का संधि विच्छेद दिए हुए गए विकल्पों में से कौन सा है। ठीक, सदैव का संधि विच्छेद यहाँ पे हम लोगों से पूछा जा रहा है कि कौन सा हो जाएगा। तो अभी मैंने आपको यही क्वेश्चन कमेंट में करने को बताया था, लेकिन उसका संधि विच्छेद वहाँ पे अलग है और सेम चीज़ वही चीज़ यहाँ पे भी मिल जाएगा। तो क्या हो जाएगा, सदा अलग हो जाएगा, बड़ा आ प्लस एव हो जाएगा। ठीक, यहाँ से बड़ा आ मिल जाएगा प्लस ए मिल जाएगा और दोनों मिलके क्या बना देंगे, ए बना देंगे। तो बस ये हो जाएगा और ये चौथे ऑप्शन में आपको दिख रहा है, बिल्कुल सही हो जाएगा यहाँ पे।
चलो छाछठ नंबर देखो क्या हो जाएगा। क्या लिखा हुआ है? अतियुक्त लिखा हुआ है। अतियुक्ति, अतियुक्त में कौन सी संधि हो जाएगी? तो देखो अत्य लिखा हुआ है, आधा ता के साथ या बना है, और ये मैं आपको पहले भी समझा चुका हूँ, खैर अभी भी बता दूंगा। जब भी कभी आपके साथ इस तरीके से वर्ड आए तो ये यड़ है। यड़ कैसे होता है? यड़ की भाई परिभाषा क्या होती है? देखो जब भी छोटी ई, बड़ी ई, छोटा ऊ, बड़ा ऊ और रिर, ठीक, इनके साथ इनके जस्ट बाद कोई भिन्न स्वर आए तो ई और बड़ी ई ये दोनों मिल जाते हैं। इनके साथ अगर कोई दूसरा आ जाएगा तो बड़ी छोटी ई और बड़ी ई ये क्या बना देंगे? ये या बना देंगे, ठीक है। फिर ऐसे ही छोटा ऊ और बड़ा ऊ ये लोग क्या बना देंगे? तो ये भाई वाह बना देते हैं, आधा बनता है सब कुछ। फिर ऐसे ही अगर आपको रिर मिल जाएगा, रिर मिलेगा तो रिर के लिए क्या बन जाएगा? तो भैया रा बन जाएगा। और कैसा रा बन जाएगा? आधा रा बन जाता है, ठीक है। चलो तो यहाँ से बस आपको यही देखना था। तो देखो यहाँ पे या बना हुआ है ना, या बना हुआ है, तो बस ये ये संधि हो जाएगी। चलो अभी प्लस उदय, तो देखो छोटी ई प्लस उ, क्या बताया था? अगर छो, पहले छोटी ई, बड़ी ई, छोटा ऊ, बड़ा ऊ या रिर के बाद कोई एक स्वर या व्यंजन आ जाता है, सॉरी व्यंजन नहीं, कोई एक दूसरा स्वर आ जाता है, वो स्वर कोई भी हो सकता है, ठीक है। तो आपको छोटी ई और बड़ी ई के लिए क्या बनेगा? या बनेगा। क्या बनता है भाई? या बनता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? अभ्युदय हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अभ्युदय हो जाएगा। तो ये अभ्युदय आपको पहले वाले में दिख रहा है, पहला वाला आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलो ऐसे ही वाणी औचित्य, तो वाणी चित्त हो जाएगा। क्या हो जाएगा? वाणी औचित्य हो जाएगा, क्योंकि बड़ी ई बनी हुई है, बड़ी ई के लिए आपको या बनाना पड़ेगा। चलो फिर रीत्यानुसार, अब यहाँ पे या बना है यानी कि यहाँ पे छोटी ई लगेगी। क्या लिखा है यहाँ पे? रीत्यानुपात, रीत्यानुसार लिखा हुआ है, तो रीत, रीति के अनुसार यानी कि क्या हो जाएगा? रीति के अनुसार, रीति प्लस अनुसार बिल्कुल सही हो जाएगा। चलो यहाँ पे लिखा हुआ सॉरी यद्यपि, यद्यपि में क्या हो जाएगा? तो इसका हो जाता है यदि प्लस अपि हो जाता है। क्या हो जाता है? यदि प्लस अप हो जाता है, छोटी ई प्लस आ। चलो पितृ प्लस अनुमति, पितृनुमति हो जाता है। क्या हो जाता है? पितृनुमति। तो इसमें कौन सा दिखाई देगा? तो यहाँ पे तो बड़ा आमा लगा है, क्या इनमें कहीं पे भी आपको मात्रा लगी दिखाई दे रही है? नहीं, तो यहाँ पे इसका मतलब इसमें भी मात्रा नहीं लगेगी। चलो भाई आगे बढ़ो। बहत्तर नंबर देखो क्या हो जाएगा। बहत्तर नंबर में लिखा हुआ है यदि प्लस आदि लिखा हुआ है, इति प्लस आदि लिखा हुआ तो क्या हो जाएगा? तो इत्यादि हो जाएगा। और इत्यादि किसका होता है? तो भैया यण संधि होती है।
चलो तिहत्तर नंबर देखो क्या लिखा हुआ है, अत्यधिक का सद-, शुद्ध संधि विच्छेद बताना है। क्या लिखा हुआ है? अत्यधिक लिखा हुआ है, इसका शुद्ध संधि विच्छेद बताना है, क्या हो जाएगा? तो अति प्लस अधिक हो जाता है। क्या हो जाता है? अति प्लस अधिक, और यण संधि हो जाएगी इसमें, ठीक है, यण संधि हो जाएगी। चलो आगे बढ़ेंगे। चौहत्तर नंबर क्या लिखा हुआ है? अन्वेषण। अन्वेषण का शुद्ध संधि विच्छेद बताना है। क्या हो जाएगा? अन्वेषण का शुद्ध संधि विच्छेद, तो क्या हो जाएगा? अनु प्लस एषण, छोटे उ की मात्रा के साथ ए लग जाएगा, क्योंकि ए क्यों आया, मतलब छोटे उ की मात्रा क्यों आई? क्योंकि यहाँ पे वा बना हुआ है, और वा कब आता है? जब छोटे उ की मात्रा या बड़े उ की मात्रा के साथ कोई दूसरा स्वर मिल जाता है। तो यहाँ पे देखो छोटे उ की मात्रा इसके साथ दूसरा स्वर मिला है, तो यहाँ पे अनु प्लस एषण हो जाएगा। अरे आप चिंता ना करिए, आप लोगों को ऐसे सिखा दूंगा, ये संधियां आप जिंदगी में कभी नहीं भूलेंगे। ऐसी कंडीशन आपके सामने ला दूंगा, आपको ऐसे दिमाग में छाप दूंगा कि आप भूल ही नहीं सकते। चलो अन्वीषण, अन्वीक्षण लिखा हुआ है, तो अन्वीक्षण का आपके यहाँ पे अगर इसके हिसाब से देखेंगे तो क्या हो जाएगा? तो वा बना है, इसका मतलब वा में छोटे उ की मात्रा लगाइए पहले, तो क्या हो जाएगा? अन्वीक्षण, तो अनु प्लस ईक्षण लेना पड़ेगा आपको, ईक्षण, ठीक। और ये किसमें लिखा हुआ है? तो आपको ये किसी में भी नहीं दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आपके सामने चार के चारों ऑप्शन आपके उस हिसाब से नहीं है, लेकिन यहाँ पे एक ऐसा ऑप्शन है जो इससे मेल, मेल खाता है कुछ कुछ। अगर आपको कुछ भी नहीं मिलता है तो आप एक बार को ऐसे टिक कर सकते हैं, आपको एक नंबर मिल जाएगा। अगर इन्होंने क्वेश्चन को खत्म नहीं किया तो आपका एक नंबर पक्का है। चलो छिहत्तर नंबर, संख्या सख्यागमन, क्या लिखा हुआ है? सख्यागमन। तो सख्या का मतलब क्या हो जाएगा? या बना है तो इसका मतलब बड़ी की मात्रा लगानी ही पड़ेगी आपको, और बड़ी की मात्रा लगानी पड़ेगी या छोटी की लगानी पड़ेगी। तो यहाँ पे देखो सखी, तो आपको पहले ये देखना पड़ेगा सखा का क्या हो जाएगा, सख्य का क्या हो जाएगा, सखी हो जाता है। क्या हो जाता है? सखी। तो छोटी की मात्रा तो लग नहीं सकती सखी में, तो सखी प्लस आगमन, यहाँ पे पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। सतहत्तर नंबर देखो, ई प्लस बड़ा आ बराबर बड़ा, मतलब या में बड़ा का डंडा, यानी कि या बन गया है, तो इसका मतलब फिर क्या हो जाएगा? अगर ये बन गया तो भैया फिर आपकी क्या बन जाती है? यण संधि बन जाती है, ठीक है। चलो देखो प्रत्यक्ष, प्रति प्लस क्या हो जाता है? प्रति प्लस अक्ष हो जाता है, तो ता में छोटी की मात्रा लग गई और उधर बड़ा आ, छोटा आ बन गया, ऐसे लिखा जाएगा प्रति प्लस अक्ष। तो इसमें देखो ये तो छोटी ही बन गई, सॉरी छोटी ही लिखना था, प्लस छोटा आ, और जब ये दोनों छोटी ई के साथ क्या बनता है? या बनता है, तो देखो इसीलिए यहाँ पे या आया है। तो क्या हो जाएगा इसमें? तुरंत ही आपका यण संधि हो जाएगी। यहाँ पे देखो लिखा नहीं है, ठीक है, ये या बना हुआ है, ये यण ही लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है? यण संधि लिखा हुआ है। तो यहाँ पे आपका चौथा ऑप्शन सही हो जाएगा।
चलो प्रति आरोपण क्या लिखा हुआ है, प्रति आरोपण। तो अब आपको यहां से क्या देखने को मिल रहा है कि प्रति लिखा हुआ है तो सामने छोटी की मात्रा है, इसका मतलब या तो बनेगा ही आधे ता के साथ में, या तो बनेगा ही, तो प्रत्यारोपण हो जाएगा। तो प्रत्यारोपण ये लीजिए भाई, प्रत्यारोपण सही हो गया। चलो 80 नंबर देखो, प्रत्येक का सही संधि विच्छेद। तो प्रत्येक में या बना है, इसका मतलब आपको आधा ता है तो पहला बात तो ये पूरा ता कर लीजिए, ये आधा ता बना है इसको प्रति कर लीजिए, क्योंकि छोटी की मात्रा मैंने क्यों लगाई, क्योंकि यहाँ पे ए है, ठीक है, प्रति प्लस एक कर लीजिए। अब यहाँ पे छोटी ई और यहाँ पे ए, और दोनों मिल जाएंगे तो क्या बन जाएगा, या। लेकिन यहाँ पे ये ई था, इसके साथ में आपको ता लेना पड़ेगा, प्रति बन जाएगा, मतलब छोटी की मात्रा नहीं लगेगी, सॉरी, तो प्रत्येक हो जाएगा। क्या हो जाएगा, प्रत्येक। तो प्रति प्लस एक हो जाता है, और ये आपको दूसरे ऑप्शन में दिख रहा है, और दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। चलो फिर देखो, प्रति प्लस एक लिखा हुआ है, इसका सही संधि विच्छेद कौन सा हो जाएगा। अब यहाँ पे प्रा देखो अलग तरीके से बना हुआ है, प्रति प्लस एक, तो यहाँ पे फिर अभी ऊपर ही तो आपने किया था, अभी जस्ट 80 नंबर का क्वेश्चन प्रत्येक हो जाएगा यहाँ पे। चलो अन्वेषण लिखा हुआ है, तो अन्वेषण में क्या हो जाता है, अब यहाँ पे वा बना है तो इसका मतलब है ना, पहले तो आ और ना बना लीजिए, ठीक है। अब वा बना है तो इसका मतलब इधर छोटा ऊ या बड़ा ऊ तो आया ही होगा, प्लस यहाँ पे ए की मात्रा है, क्या लिखा हुआ है, ए, ऐसे नहीं लिखना है, सॉरी, ये लिखा हुआ है वेषण, लेकिन वेषण तो लिखना ही नहीं है क्योंकि हम लोग तो संधि विच्छेद करना है। तो अनु प्लस ए की मात्रा षण, तो अनु एषण यानी कि छोटा ऊ इधर प्लस ए इधर, और दोनों लोग मिलके क्या बना देंगे, ये वा वे बना देंगे, ठीक है, नवे बना देंगे। तो अनुवेषण का अनु प्लस एषण बन जाएगा, और ये चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। चलो यण संधि का कौन सा संबंध का संबंध किस संधि विशेष से है, तो यण संधि का जो है किस किस में आती है, पांच संधियां होती हैं स्वर संधि में, स्वर संधि में पांच संधियां होती हैं, जिसी में से आपका एक यण संधि भी होता है। नवोढ़ा, चलो नवोढ़ा, नवोढ़ा का सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा, तो नव, क्योंकि वाह है तो इसका मतलब क्या है, वाह के साथ में आपको क्या लेना पड़ता है, इसका मतलब आपको छोटा ऊ की मात्रा या बड़े ऊ की मात्रा तो लेनी ही पड़ेगी, ठीक है, तभी तो ये आया होगा, ठीक है। तो यहाँ पे नव प्लस ऊढ़ा हो जाएगा, क्या हो जाएगा, नवोढ़ा, नव प्लस ऊढ़ा। तो यहाँ पे आप कहेंगे सर जी यहाँ पे तो ऊ की मात्रा ही नहीं है, तो दोस्त इधर तो बड़े ऊ की मात्रा आई है, इधर छोटा आ तो आ ही गया है ना, इधर बड़ा ऊ आ गया है, ठीक, तो दोनों मिला के ओ बना देंगे, ठीक है, क्या बना देंगे, दोनों मिलके ऊ बना देंगे। चलो, और ये इसमें गुण संधि हो जाएगी।
चलो आगे बढ़ेंगे और आगे फिर यहाँ पे हम लोग ये देखेंगे कि यद्यपि लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है? यद्यपि। अब यद्यपि में कौन सा सन्धि विच्छेद होगा? क्या लिखा हुआ है? यद्यपि में कौन सा सन्धि विच्छेद होगा? तो यदि प्लस अपि हो जाएगा। क्या हो जाएगा? यदि प्लस अपि आपको पहले ऑप्शन में ही दिख जाएगा और यही आपका सही आंसर हो जाएगा। चलो भाई छियासी नंबर देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, किस संधि में स्वरों का परिवर्तन या रा ला वा में हो जाता है? देखो या रा ला वा ये आपको यण संधि में ही मिल जाते हैं। कैसे? देखो सबसे पहली बात अभी आपको क्या बताया था, जब छोटी ई और बड़ी ई होती है तो या बनता है, फिर छोटा ऊ और बड़ा ऊ होता है तो वा बनता है, ठीक। ला हो गया, ला के लिए हमको भले ही कोई नियम नहीं बताया गया है लेकिन उसमें भी परिवर्तन हो जाते हैं, ठीक है। जब आपको ला इस तरीके से मिलेगा, आधा ला बना हो तो वो बराबर ला के बन जाता है। और रा जो वा, वा के लिए तो आपको पता बता ही दिया था, रा, रा के लिए तो आपको पता ही है कि ऋ की मात्रा जहां पे भी होती है वहां पे आप रा बना सकते हैं, ठीक है। तो कौन सी हो जाती है? यण संधि। चलो रीति के अनुसार, रीत्या अनुसार क्या हो जाएगा? रीति के अनुसार यानी कि रीत्या अनुसार। तो यहाँ पे ये लीजिए भाई, क्योंकि इधर हम लोगों ने इसमें या में मात्रा क्यों नहीं लगाई, क्योंकि यहाँ पे छोटा आधा, तो यहाँ पे मात्रा नहीं लगाई जा सकती। चलो अब देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ अन्वीक्षा का सही संधि विच्छेद बताना है। किसका सही संधि विच्छेद होना चाहिए? अन्वीक्षा। तो वा में बड़ी की मात्रा है, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? अनु प्लस इच्छा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अनु प्लस इच्छा हो जाएगा। लेकिन उधर जो है आपकी क्या हो जाएगी? अन्वीक्षा में अनु प्लस इच्छा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अनु प्लस इच्छा। तो उधर बड़ी लग जाएगी। तो पहले तो इधर तो आप छोटा ऊ ही रहेगा, छोटा ऊ या बड़ा ऊ रहेगा, प्लस वहां पे इच्छा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? इच्छा। इधर बड़ी की मात्रा लगा दी। अच्छा भाई क्यों बड़ी की मात्रा? क्योंकि वहां में बड़ी की मात्रा लगी है, ठीक है। तो यहाँ पे अनु प्लस इच्छा हो जाएगा। नवासी नंबर, इनमें से किस शब्द में यण संधि है? अब यण संधि के लिए आपको पता है यारा लावा में से कुछ आना चाहिए, ठीक है। क्या होना चाहिए? यारा लावा में से कुछ आना चाहिए। तो आपको किस में मिल रहा है? दंतोष्ट में ता मिल रहा है, बसंत तुर्त में, तुरता में कुछ भी ऐसा नहीं मिल रहा है, बसंत अलग होगा, तुरता रा उधर से वो बनेगा नहीं। फिर क्योंकि रा ये ऊपर वाला है, कौन सा है? ये ऊपर वाला रा है, लेकिन हमारा जो ऋषि ऋषि वाला होता है उसमें रा ऐसे करके नीचे वाला लगता है, ऐसे वाला, ठीक है। चलो फिर देव्या देव्यागम लिखा हुआ है, यहाँ पे देखो या मिल गया आपको, तो यही भाई आपका आंसर सही हो जाएगा। चलो आगे बढ़ेंगे। फिर आवश्यक अत्यावश्यक क्या लिखा हुआ है? अत्यावश्यक। तो आधा ता के साथ या आया है तो इसका मतलब ता में छोटी की मात्रा लगाएंगे। फिर इधर आपको आवश्यक लेना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि या में बड़े आ की मात्रा है तो इधर आपको दूसरी तरफ बड़ा आ लेना पड़ेगा। तो अति प्लस आवश्यक आपको ये पहले ऑप्शन में दिख रहा है, यही आपका सही आंसर हो जाएगा। चलो नब्बे के बाद इक्यानवे नंबर देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, लिखा हुआ है इत्यादि का सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? किसका? इत्यादि का सही संधि विच्छेद पूछा जा रहा है, तो इति प्लस आदि हो जाएगा। क्या हो जाएगा? इति प्लस आदि, और ये तीसरे ऑप्शन पे दिख रहा है।
चलो आगे बढ़ो। फिर लिखा हुआ है बयानबे नंबर में लिखा हुआ है स्वागत, सु प्लस आगत हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सु प्लस आगत हो जाएगा, छोटा ऊ प्लस बड़ा आ, मतलब स्वागत हो जाएगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ेंगे। तिरानवे, तिरानवे में लिखा हुआ है पावन। पावन का सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? तो पावन। अब आपको यहां से चेंज हो जाएंगे, पैटर्न चेंज हो जाएगा, क्योंकि पावन लिखा हुआ है यहाँ पे, तो पो, पो नहीं, बड़ा की मात्रा है तो दो, दो मात्रा लेंगे, पोलो पो प्लस वन, ये पवन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पावन, सॉरी। और ये अयादि संधि का उदाहरण हो जाएगा। ठीक है, ये अयादि संधि का उदाहरण हो जाएगा। क्या? जो पावन लिखा हुआ है तो ये पवन हो जाता है, पौ। अगर यहाँ में पा में बड़े आ का डंडा लगा है तो यहाँ पे दो मात्राएं, अगर डंडा नहीं लगा है तो सिर्फ एक मात्रा, बस इसको आपको याद रखना है। और ये पावन और पा, पावन और पवन दो चीजें पूछी जाती हैं। चलो अयादि संधि, अयादि संधि में क्या होता है? चलो तो भाई अयादि संधि इनमें से कौन सी हो जाएगी? तो यहाँ पे जो नौ एक लिखा हुआ है इसका मतलब होता है नौ का, नहीं नायक होता है, नौ एक नायक हो जाता है शायद, नौ एक नायक, नौ, हाँ नौ एक नायक, नाविक हो जाएगा, सॉरी नाविक होता है, नाविक, ई का वाह बन जाता है, ठीक, तो नाविक हो जाएगा यहाँ पे। इसका जो नियम होता है, देखो सबसे पहली बात तो आपको ये पता होना चाहिए कि इसमें क्या-क्या चीज़ें बनती हैं, ठीक है। इसमें अब आता है, आव आता है, तो इस तरीके के शब्द आपके सामने आते हैं। जैसे चलो यहीं पे बता देते हैं, बाकी चीज़ें बाद में ऊपर देखेंगे। जैसे यहाँ पे लिख लीजिए आप, क्या-क्या आता है, अय आता है, आय आएगा, ठीक, अब आएगा, आव आएगा, ठीक, ये चीज़ें आती हैं। तो इनके लिए आता क्या है, या जैसे, जैसे आपका ए, ऐ, ओ, औ, इनके बाद कोई भी आपका स्वर मिल जाए, जैसे ए, ऐ हो, ओ हो या औ हो, ये एक तरफ हो और इनके इधर कोई स्वर हो दूसरी तरफ, तो आपको हमेशा क्या होगा, अयादि संधि होगी। चलो अब देखो पावन संधि का सही विच्छेद, तो बड़े आ की मात्रा लगी मतलब दो पाई, तो यहाँ पे पवन हो जाएगा। पवन, मैंने क्या बताया था, अगर पा में बड़े आ की मात्रा लगी तो दो मात्राएं, अगर एक मात्रा लगी है तो पो प्लस अन, छियानवे नंबर में भाई पो प्लस अन हो जाएगा। ठीक है, देखो कितना सरल चीज़ें हैं, बस आपको समझने की देर थी और आप अब मुझे नहीं लगता कि इसको आपसे कुछ गलतियां होंगी। चलो द्वापि, द्वापि लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, द्वापि, और द्वापि में क्या हो जाएगा, तो देखो यहाँ पे डंडा लगा है, बड़े आ की मात्रा है, तो दो मात्राएं एक तरफ और आप ही अलग हो जाएगा।
ठीक, क्या हो जाएगा? दो अपि। तो यहाँ पे आपका दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। तितालीस अट्ठानवे नंबर देखो क्या हो जाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है यदि ए ऐ ओ औ तथा औ के बाद कोई भिन्न स्वर आता है तो इनके स्थान पर ऐ आय औ आओ हो जाता है। इसमें कौन सी संधि, अभी आपको बताया था ना, अयादि संधि हो जाता है, अयादि संधि का आपका आंसर हो जाएगा। पवन, पवन में फिर वही चीज आ जाएगी, तो पो, क्योंकि पवन में कोई मात्रा नहीं है तो ओ प्लस अन हो जाता है, तो अयादि संधि का हो जाएगा। चलो भाई आगे बढ़ेंगे। और अयादि संधि में एक चीज और याद रखना, एक चीज और याद रखना, अयादि संधि जो होती है, अयादि संधि में ज़्यादातर आपके तीन वाले शब्द जो आते हैं, जो तीन वर्ण वाले शब्दों को ज़्यादातर इसमें लिया जाता है, ठीक है, जिसमें तीन वर्ण ज़्यादा होते हैं। जैसे देखो यहाँ पे पवन लिखा हुआ है, पवन में भी तीन वर्ण है, ठीक, और पावन में भी तीन वर्ण है ज़्यादातर, मैक्सिमम टाइम, मैंने हमेशा नहीं कहा, ज़्यादातर, ठीक है, नयन पवन इस तरीके से, तो ये अयादि संधि का उदाहरण हो जाएगा। चलो यदि फिर क्या लिखा हुआ ए ओ ऐ औ के इस आगे कोई स्वर हो तो उसके स्थान पर ऐ औ आओ आओ हो जाता है, तो इनमें कौन सी स्वर संधि होती है? तो इसमें आपकी अयादि स्वर संधि होती है। आपसे ये क्वेश्चन गलत होने का नाम, दूर भाग जाएंगे आपसे ये गलती। चलो पवन, पवन में क्या होगा? पो प्लस अन, आपका ये लीजिए भाई आंसर सही हो गया। चलो नायक, अब इसका आंसर आप लोग मुझे आंसर जो है इसका आंसर कमेंट में बताइएगा, ठीक है, इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट में बताएंगे कि जो नायक है, नायक का सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा। बस ये याद रखना है कि नाम में बड़े आ की मात्रा है, यानी कि तो बड़े आ की मात्रा के साथ क्या आता है याद रखना। यहाँ पे लिखा है भावुक, तो भावुक में क्या हो जाएगा? बड़े आ की मात्रा मतलब दो मात्राएं, ठीक है, और उक हो जाएगा तो भावुक हो जाएगा। चलो उनचास हो गया, पचास नंबर, सॉरी एक सौ चार नंबर, पचास नंबर कहाँ से मैंने पढ़ लिया यार। चलो गवीश लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है? गवीश। तो यहाँ पे बड़ी ई की मात्रा, और बड़ी ई की मात्रा के लिए आपको याद रखना है कि कैसे हो जाएगा। तो देखो वही चीज मैंने बताई थी कि तीन वर्ण वाले अक्षर मिलेंगे, और यहाँ पे भी अगर आप जब इसका संधि विच्छेद करेंगे तो क्या मिल जाएगा? गा में ए की मात्रा लगी है तो ए प्लस ईश हो जाएगा, क्या हो जाएगा? गो प्लस ईश हो जाएगा, और अयादि संधि इसमें तुरंत आपको मिल जाएगी। चलो अरे एक सौ पाँच नंबर तो यहाँ पे बर्बाद हो गया, ये तो मिसप्रिंट हो गया। खैर यहाँ पे सदानंद का उसने पूछा है तो सदानंद का संधि विच्छेद मैं ऐसे ही लिखे देता हूँ, सत प्लस आनंद, ठीक, ये आपका आंसर सही हो जाएगा, बस आपको इतना ही लिखना था इसमें। चलो 106 नंबर देखो क्या हो जाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है निम्नलिखित में से कौन सा एक व्यंजन संधि का उदाहरण है। तो <clears throat> व्यंजन संधि जिसमें आपको स्वर शब्दों का मेल या व्यंजन संधियों में मतलब क्या होता है कि किसी स्वर के मेल होने पर, मतलब स्वर या व्यंजन के जो मेल होने पर जो परिवर्तन या विकार उत्पन्न होता है उसी को व्यंजन संधि कहते हैं। तो यहाँ पे जो आपको लिखा हुआ है कि कौन सा व्यंजन संधि नहीं, जगदम्बा लिखा हुआ है, जगत प्लस अंबा हो जाता है, इसमें व्यंजन संधि। विद्या प्लस आलय, तो विद्या प्लस आलय यहाँ पे दीर्घ संधि हो जाएगा, दीर्घ संधि स्वर संधि में आते हैं, आपका आंसर यही यहाँ पे नहीं होगा। चलो फिर देखो 107 नंबर, कौन सा व्यंजन संधि नहीं है यहाँ पे। फिर व्यंजन संधि नहीं होगी तो या तो विसर्ग संधि होगी या आपका स्वर संधि होगी। ठीक, तो उद्धरण, तो यहाँ पे उत प्लस हरण हो जाएगा, तो ये आपका व्यंजन संधि, क्योंकि ता का नियम लग रहा है, ता का नियम व्यंजन में लगता है। फिर तदित लिखा हुआ है, तत् प्लस हित हो जाता है, ता का नियम, ये भी आपका व्यंजन संधि हो जाएगा। फिर यहाँ पे वाग्य जाल लिखा हुआ है, तो वाक प्लस जाल लिखा हुआ है, का का नियम, यानी का का नियम पहले का तीसरा में परिवर्तन, यानी कि ये व्यंजन संधि का उदाहरण। फिर आपको रसायन लिखा हुआ है, तो यहाँ पे रसायन जो लिखा हुआ है तो रस प्लस आयन होता है, एक तरफ छोटा है एक तरफ बड़ा, दोनों मिलकर बड़ा बना रहे हैं, इसका मतलब दीर्घ संधि, दीर्घ संधि आपकी व्यंजन स्वर संधि में मिल जाती है। चलो 108 नंबर, जगदीश लिखा हुआ है, जगदीश का सही संधि विच्छेद बताना है, तो यहाँ पे ता संबंधी नियम लगेगा। ठीक है, क्या लगेगा, ता संबंधी नियम लगेगा, तो इसमें जगत प्लस ईश हो जाएगा। क्या हो जाएगा, जगत प्लस ईश। याद रखना ये नहीं लिया जाएगा क्योंकि ता के साथ हलंत हमेशा लिया जाएगा। ठीक है, ता के साथ हलंत लिया जाएगा, तो यहाँ पे जगत प्लस ईश हो जाएगा। यहाँ पे आप गलती सबसे ज्यादा यहाँ पे यही हो जाती है कि जगत प्लस ईश में कई बार बिना हलंत वाला ता ले लेते हैं। चलो उच्चारण का सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा, तो उत प्लस चारण हो जाता है। क्या हो जाता है, यहां भी ता का नियम लगता है, ता को चा में परिवर्तित कर दिया जाता है, आधे ता को आधे चा में परिवर्तित कर दिया जाता है। इस तरीके के ता के नियम है। संधियों के नियम आपको अभी मैं यहाँ पे पूरी तरीके से तो क्लियर नहीं कर पाऊंगा, बस आप ऐसे समझ लीजिए ता का नियम लगेगा, आधे चा का मतलब आधे ता का आधे चा में परिवर्तन हो जाता है, तो यानी कि उत प्लस चरण हो जाएगा। आपको तीसरे ऑप्शन में दिखाई देगा आधा ता तीसरे ऑप्शन में बना हुआ है। चलो 110 नंबर देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, लिखा हुआ है निम्नलिखित में से कौन सा उच्छ्वास का संधि विच्छेद है। क्या लिखा हुआ है, कौन सा उच्छ्वास का सही संधि विच्छेद होगा। तो उच्छ्वास तो आधा चा आधे ता में परिवर्तित हो जाता है, तो क्या हो जाएगा इस तरीके से, तो उत प्लस श्वास हो जाएगा। ये लीजिए भाई आपका उत प्लस श्वास हो गया। चलो 11 नंबर, आच्छादित, आच्छादित का उचित विच्छेद कौन सा हो जाएगा। तो फिर वही चीज आ गई आपके सामने कि आधा चा आधे ता में परिवर्तित हो जाता है, लेकिन यहां पे आपको क्योंकि ये व्यंजन संधि है, लेकिन इसमें यहाँ पे कोई भी हास्य स्वर या कह सकते हैं कि बड़े आ का मेल छा से होने पर छा से पहले चा जोड़ दिया जाता है। ये भी छा संबंधी नियम है, छत पर जा। मैंने एक बताया था कि 3 5 ना कर छत पर जा नमस्कार कर।
ये होती है व्यंजन संधि को याद करने की ट्रिक, ठीक है। जैसे तीन पांच पहले का तीसरे में परिवर्तन, दूसरे का पांचवें, पहले का पांचवें में परिवर्तन, फिर ना वाला नियम, फिर जो है छा का नियम, फिर ता का नियम, फिर आगे ऐसे ही ना का नियम, माँ का नियम, ऐसे करके आगे चलते हैं तो पूरे नियम आपको याद हो जाएंगे। जब आप मेरी वीडियो पुरानी अगर आप उठा के देखेंगे जाके संधि वाली, तो वहाँ पे आपको बहुत कुछ क्लियर हो जाएगा। मैंने स्लाइड्स के माध्यम से, पीपीटी के माध्यम से आपको बहुत कुछ क्लियर किया था। खैर यहाँ पे आ छादित हो जाएगा, क्या हो जाएगा? आच्छादित। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। तो दोस्तों आज की जो क्लास है वो हमारी यहीं पे समाप्त होगी। बाकी अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। बाकी अगर आप जो है चैनल पे नए आए हैं, फर्स्ट टाइम आए हैं, या आप अभी तक आपने जो है चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और आपने अभी देखा होगा कि आपके सामने PDF को सेव किया गया था, तो इसलिए ये PDF आपको Telegram channel पे उपलब्ध हो जाएगी, वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। चलो दोस्तों आज की क्लास फिर यहीं पर समाप्त करेंगे, मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।